Hello students, welcome to the Future Academy. We are here for your better future. Let's learn, let's start the video. So आज के इस सेशन के अंदर हम लोग बात करने वाले स्टैंडर्ड टेन हिंदी सब्जेक्ट में जो बोर्ड की एग्ज़ाम का जुलाई 2018 का जो बोर्ड की एग्ज़ाम का पेपर है उसको लेकर हम आए हैं। इसको हम देखेंगे। यहाँ पे ये ओल्ड सिस्टम का पेपर है जिसमें फिफ्टी मार्क्स के एमसीक्यूज़ है और फिफ्टी मार्क्स का सब्जेक्टिव है आपका। तो आइए विभाग ए देखते हैं। पहला यहाँ पे एमसीक्यू आप स्क्रीन पर देख सकते हो। रैदास प्रभु जी की भक्ति क्या बनकर करना चाहते हैं? ए दीपक, बी स्वामी, सी दास और डी मोती। तो इनमें से वो क्या बनकर भक्ति करना चाहते हैं? तो यहाँ पे आंसर आता है सी ऑप्शन, दास बनकर वो भक्ति करना चाहते हैं। नंबर टू है, कलधौत के धाम का अर्थ होता है, क्या होता है? काली यमुना नदी, बी सोने का राजमहल, सी चांदी का राजमहल, डी कृष्ण का राजमहल। तो यहाँ पे आएगा option B is correct answer, सोने का राजमहल। कलधौत के धाम यानी सोने का राजमहल। ठीक है, चलिए नंबर थ्री पे जाते हैं। मीराबाई का विवाह किसके साथ हुआ था? ये पोयम के अंदर जो प्रस्तावना होती है, डिटेलिंग जो दी होती है राइटर के बारे में, वहां से आपको इस प्रकार के क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो मीराबाई का विवाह किसके साथ हुआ था? ऑप्शन ए है राव रतन सिंह राठौड़, बी ददुराव, सी है राणा सांगा और डी है भोजराज। ओके, सो यहाँ पे आंसर कौन सा आता है? डी ऑप्शन आता है, भोजराज के साथ उनका विवाह हुआ था, लग्न उनका उनके साथ हुआ था। राणा सांगा भोजराज थे, उनके पिता थे। ओके, ये उनके पिता है, तो भोजराज के साथ मीराबाई का विवाह हुआ था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नंबर फोर पे। जननी जन्मभूमि डैश से महान है, किससे महान है? स्वर्ग से महान है, नर्क से महान है, पृथ्वी से महान है या आकाश से महान है? तो यहाँ पे आपको वो स्लोगन पता ही है या श्लोक पता है, जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गाद्यपि गरीयसी, यानी स्वर्ग से भी वो महान है। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आता है स्वर्ग। चलिए आगे बढ़ते हैं नंबर फाइव, खहरा जुरमुट में कुत्ते को न मिला क्योंकि, क्यों नहीं मिलता? ऑप्शन ए है कुत्ता तेजी से दौड़ न सका, बी है उसकी उम्र अभी लंबी थी, सी है झाड़ियों में अंधेरा था, डी है झाड़ियाँ कंटीली थी। तो क्या होता है कि जब खरा दौड़ रहा होता है, उन दोनों के बीच में दौड़ चल रही होती है, तब खरा अचानक से कंटीली झाड़ियों में जाकर छुप जाता है और कुत्ता वहां पर नहीं जा सकता क्योंकि झाड़ियाँ बहुत ज़्यादा कंटीली थी और इस वजह से खरा बच जाता है, इसलिए इस वजह से कुत्ते को खरा नहीं मिलता। बाकी चार पाँच मिनट तक उनकी दौड़ एक खुले खेत में चल रही होती है। तो ये आपको लिखना है यहाँ पे, झाड़ियाँ कंटीली थी, इस वजह से खरा जुरमुट में कुत्ते को न मिला। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
नंबर सिक्स है, भारतवर्ष हमारा है काव्य के आधार पर हिंदुस्तान के प्रति जनता का अभिमान कब से है? हम कब से प्राउड फील करें कि हम इंडियन हैं, हम हिंदुस्तानी हैं? ऑप्शन ए स्वतंत्रता से पहले, ऑप्शन बी है युगों से, ऑप्शन सी है आदि अनादि से, ऑप्शन डी है सदियों से। तो यहाँ पे आंसर आएगा आदि अनादि से। जब से पहली समुद्र की लहरें हो बनी थी या पहली बार सूरज चमका था आकाश में, तब से हमारे लिए हिंदुस्तान या भारतवर्ष हमारा है और हिंदुस्तान के प्रति हमें अभिमान है। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं नंबर सेवन पर। आजकल के साधु के सामने कोई तर्क करने आए तो वे क्या युक्ति करेंगे? ऑप्शन ए, अपने को ही ज्ञानी सिद्ध करेंगे। ऑप्शन बी, अपनी पोल न खुल जाए इसके लिए मौन रहेंगे। सी है, डर के मारे वाद विवाद ही नहीं करेंगे। और डी है, अपनी झोपड़ी में प्रवेश ही नहीं करने देंगे। तो क्या आंसर आता है? पोएम में ही दिखाया है कि ऐसे लोग जब तर्क कोई करता है उनके साथ तो वो अपनी पोल ना खुल जाए इसलिए मौन धारण कर लेते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर एट है, रांगेय राघव कवि ने किस काव्य की रचना की है इनमें से? ऑप्शन ए जन्मभूमि, बी भारतवर्ष हमारा है, सी एक नई शुरुआत, डी हे जनशक्ति महान। तो इसमें से कौन सा आंसर सही है? तो आएगा option D is the correct answer, हे जनशक्ति महान। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर नाइन, कश्मीर में डैश की प्रेम गाथाएं गाई जाती है। किसकी प्रेम गाथाएं गाई जाती है? Option A Laila, B Bilhan, C Farhad और डी मजनू। तो यहाँ पे answer B is the correct answer, Bilhan की प्रेम गाथाएं गाई जाती है। ठीक है, नंबर टेन, तोते ने क्या वरदान मांगा? ऑप्शन ए है इस वन में कोई भी शिकारी न आए। ऑप्शन बी पेड़ के सूखने के साथ मेरे जीवन का भी अंत हो जाए। ऑप्शन सी है मेरे बिछड़े हुए साथी फिर से आ जाए। ऑप्शन डी है यह सूखा पेड़ फिर से हरा भरा हो जाए। तो यहाँ पे तोता क्या वरदान माँगता है कि यह जो सूखा पेड़ है वो फिर से हरा भरा हो जाए, उसकी यही इच्छा होती है। तो ये वाला सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं नंबर इलेवन, एक ही नारी के दो बालक पहेली में किसकी बात की गई है? ऑप्शन ए चक्की के पाट, बी रेल की पटरी, सी दो बालक और डी है नारी और बालक। तो यहाँ पे चक्की के जो दो पार्ट होते हैं उसकी बात की गई कि एक ही नारी उसके दो बालक है। तो चक्की के ऊपर वाला जो पत्थर होता है वो और नीचे वाला जो पत्थर होता है, बीच में गेहूँ पीसते हैं। तो यहाँ पे चक्की के दो पार्ट की बात की गई है। ठीक है, आगे है नंबर ट्वेल्व, राम भजन किए बिना कौन नहीं सोता? राम भजन किए बिना कौन नहीं सोता? ऑप्शन ए है कोयल, बी भक्त, सी तोता और डी मोर। तो यहाँ पे आंसर आता है तोता। राम भजन किए बिना तोता नहीं सोता। ठीक है, नंबर थर्टीन, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने भूख काव्य में सौंदर्य को किसके साथ जोड़ दिया है? ऑप्शन ए संघर्षशीलता, बी भूख, सी है मानवता और डी है सुख। तो यहाँ पे संघर्षशीलता के साथ यानी संघर्ष के साथ सर्वेश्वर दयाल ने जोड़ दिया है भूख को। यानी जब भी कोई इंसान परिश्रम करता है और परिश्रम के लिए मेहनत करता है, संघर्ष करता है, तब वो खूबसूरत लगता है, ऐसा कहा है। आसानी से कोई भी चीज़ मिल जाएगी तो उसका मज़ा होता नहीं है। संघर्ष में ही एक सौंदर्य छुपा हुआ, ऐसा सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का कहना है। नंबर फोर्टीन है, प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में कौन जाना जाता है? ये आपकी प्रस्तावना में से प्रश्न लिया गया है कि प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में किसको जाना जाता है? A Ramdhari Singh Dinkar, B Balkrishna Sharma, C Kaka Hathrasi और डी है सुमित्रा नंदन पंत। तो आंसर आता है D is the correct answer. Sumitra Nandan Pant ji को प्रकृति के सुकुमार कवि के रूप में जाना जाता है, ये याद रखना। नंबर फिफ्टीन, आठ सिद्धि नौ निधि का सुख प्राप्त होता है क्या करने से? ए कदम के वृक्ष पर बसने से, बी नंद की धेनु चराने में, ऑप्शन सी है यमुना किनारे स्नान करने में, ऑप्शन डी है मुरली बजाने में। तो यहाँ पे आता है नंद की धेनु चराने में आठ सिद्धि नौ निधि का सुख प्राप्त होता है, ऐसा रसखान का कहना है। नंबर सिक्सटीन, बूढ़ी काकी कैसे रोती थी? ये तो प्रश्न काफी बार पूछा जा चुका है। तो बूढ़ी काकी गला फाड़ फाड़ कर रोती थी। यहाँ पे मैं ऑप्शंस भी नहीं पढ़ रही, फिर भी पढ़ रही हूँ। ए गला फाड़ फाड़ कर, बी रूपा के पास जाकर, सी मन ही मन में और डी है चुपके से। तो यहाँ पे आता है गला फाड़ फाड़ कर रोती थी। नेक्स्ट है नंबर सेवेंटीन, वृद्ध ईसाई पादरी ने क्या कहा? ऑप्शन ए है तुम ईमानदार नहीं हो, ऑप्शन बी तुम देश प्रेमी नहीं हो, ऑप्शन सी तुम लोग अपने काम में गर्व नहीं लेते, ऑप्शन डी है तुम बड़े आलसी हो। तो यहाँ पे आएगा option C is a correct answer, तुम लोग अपने काम में गर्व नहीं लेते, यानी हमें कुछ भी करो हमें फील नहीं होता कि हम अच्छा काम कर रहे हैं और हमें उस पर प्राउड फील नहीं होता है, तो इस वजह से भारत पीछे उनका ऐसा कहना था। नेक्स्ट यहाँ पे है नंबर एटीन, कालिदास को राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति किस रूप में जानता है? राजपुरुष के रूप में, ऋतुसंहार के कवि के रूप में, दंतुल के शत्रु के रूप में या हिरण शावक के रक्षक के रूप में? तो क्या आएगा answer? Option B is the correct answer, Ritusamhara के कवि के रूप में कालिदास को राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति जानता था। ठीक है, नेक्स्ट है नंबर नाइनटीन, किस कंपनी के विज्ञापन में लिखा था कि महिला उम्मीदवार आवेदन न भेजे? कौन सी कंपनी थी? टेलको थी, इन्फोसिस थी, वीडियोकॉन थी या सैमसंग थी? तो यहाँ पे आंसर आता है option A is the correct answer, Telco company के विज्ञापन में लिखा था कि महिला उम्मीदवार यहाँ पे आवेदन पत्र न भेजे। नंबर ट्वेंटी, मनुष्य जीवन को किस काम में लाया जाना चाहिए? मनुष्य जीवन को किस काम में लाया जाना चाहिए? ए जीवन को समझने, बी सरल काम करने, सी विकट काम करने और डी हंसी खुशी बिताने। तो कौन सा आंसर आएगा? हंसी खुशी बिताने के काम में लाना चाहिए। जीवन को हमें हंसी खुशी बिताना चाहिए। नेक्स्ट आगे है नंबर ट्वेंटी वन, मानव प्रक्षेपण यंत्र कितने भागों में विभक्त था? यानी कितने पार्ट में उसको डिवाइड किया गया था? चार, दस, दो और पाँच। तो आंसर आता है दो भागों में उसको विभक्त किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे है नंबर ट्वेंटी टू, राम प्रसाद बिस्मिल के गुरु कौन थे? श्री सोमदेव, श्री रामदेव, श्री राम सिंह, श्री गुरु गोविंद सिंह। तो यहाँ पे आंसर आता है option A is the correct answer, Somdev. Shri Somdev Ram Prasad Bismil के गुरु थे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं नंबर ट्वेंटी थ्री, झूठ बोला तो क्या आखिर बालक ही तो है, यह वाक्य कौन बोलता है? कुंदन कहता है, नंदन कहता है, पड़ोसी कहते हैं या मालती कहती है? तो यहाँ पे आंसर आता है डी, मालती कहती है कि झूठ बोला तो क्या हुआ, आखिर वो बालक ही तो था या बालक ही तो है। ओके, तो ये वाक्य मालती के द्वारा बोला जाता है। नेक्स्ट है नंबर ट्वेंटी फोर, रचना एकांकी में गोपी कविता को क्या समझती है? ओके, गोपी जो होती है वो कविता को क्या समझती है? ऑप्शन ए आत्मा का परमात्मा से मिलन, आत्मा की कला, कवि की कल्पना या फिर आत्मा का खुराक। तो वो क्या समझती है? तो option B is the correct answer, आत्मा की कला समझती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बढ़ते नंबर ट्वेंटी फाइव, पंडित शादीराम का एल्बम कौन खरीदता है? A Madhavan, B Jagram, C Lala Sadanand, D है पंडित बुद्धिराम। तो यहाँ पे आंसर आता है लाला सदानंद जी। पं, जो पंडित शादीराम होता है उनका एल्बम खरीद लेते हैं, तो Lala Sadanand is the correct answer. Next twenty six, वास्तव में मनुष्य किसका विरोधी है? धन का, दूसरों का, स्वयं का या मानवता का? तो वास्तव में मनुष्य स्वयं का विरोधी है, स्वयं आंसर आता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नंबर ट्वेंटी सेवन पे। जीने की कला का साहित्य प्रकार बताइए। उसका साहित्य प्रकार कौन सा है? ए कहानी, बी निबंध, सी रेखा चित्र और डी है आत्मकथा। तो यहाँ पे आंसर आता है जीने की कला जो पार्ट है वो एक निबंध है। B is the correct answer, निबंध। ठीक है, नेक्स्ट है ट्वेंटी एट नंबर, रजनीश किस साहित्यकार का उपनाम है? रजनीश किस साहित्यकार का उपनाम है? A Balkrishna Sharma, B Maulana Abdul Kalam, C Ramdhari Singh, D है जाकिर अली। तो यहाँ पे आंसर आता है जाकिर अली का नाम है रजनीश। ओके, उनका साहित्यकार का उपनाम है, उनको वो रजनीश के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, अपने हिस्से की पूड़ियाँ काकी के लिए बचाकर किसने रखी थी? ऑप्शन है बुद्धिराम, लाडली, श्यामा या फिर रूपा। तो यहाँ पे आंसर आता है, सॉरी यहाँ पे आंसर आता है लाडली। लाडली ने पूड़ियाँ काकी के लिए बचा कर रखी थी, ठीक है? नेक्स्ट आगे है नंबर थर्टी थ्री ज़ीरो कौन सी कहानी में मानव मूल्यों का जतन करने की प्रेरणा दी गई है? ऐसी कौन सी कहानी है? ऑप्शन चार है आपके पास, उसमें से एक कहानी को चूज करना है जिसमें मानव मूल्यों के जतन की बात की गई या फिर प्रेरणा दी गई है। बूढ़ी काकी, एक नई शुरुआत, चोरी या फिर एल्बम। तो यहाँ पे आंसर आता है एल्बम जो कहानी है उसके अंदर मानव मूल्यों के जतन करने की प्रेरणा दी गई है। ओके, तो चलिए यहाँ तक रुकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए। ओके, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड आप अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, ठीक है? और ऑल नोटिफिकेशन क्लिक करना ताकि नेक्स्ट वीडियो की लिंक ऑटोमेटिकली आपकी मोबाइल स्क्रीन पर आ जाए। और मिलते हैं नए सेशन में नए वीडियो के साथ, तब तक टेक केयर, बाय।